उतना तो उतना मिला ही ना।
हेलो एवरीवन, इससे पहले हम काफ़ी क्वेश्चन कर चुके थे Fourier series के। आज आज जो पढ़ने वाले हैं हम Average power और RMS value, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते रहते हैं। तो अब देखो कैसे करना है एवरेज वैल्यू और R R M S value. Average power पे मैंने वीडियो बनाया हुआ है, average power and maximum power नाम से एक playlist में जाकर देख सकते हैं, ठीक है। फिर यार यहाँ पे देखते हैं, वहाँ पे सोर्स क्या होते थे, सिंगल फ्रीक्वेंसी का होता था। यहाँ पे क्या होगा, मल्टीपल फ्रीक्वेंसी के सोर्स आएंगे, ठीक है। यहाँ पे मतलब हार्मोनिक्स आ जाएंगे, वो कितने हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, पाँच हो सकते हैं। तो यहाँ पे कैसे करना है, हार्मोनिक फॉर्म जो बताई थी मैंने वो कि, किस टाइप की होती थी। अगर कोई फंक्शन है एफ टी, पीरियोडिक फंक्शन है, then हम उसको कैसे रिप्रेजेंट करते थे हार्मोनिकली। हार्मोनिक फॉर्म जो होती थी A naught plus summation n equals to one to infinity a n cos n omega naught t minus theta n, ये हुआ करती थी, ठीक है। इस फॉर्म में लिखते थे हम, जहाँ पे ए एन जो होता था वो क्या होता था, under the root of a n square plus b n square. A n होता है कोस, जो कोस के टर्म होते हैं उनका कोफिशिएंट, और बी एन जो होता है साइन के टर्म का कोफिशिएंट। थीटा एन जो हुआ करता था वो कितना हुआ करता था, tan inverse b n upon a n. अगर यहाँ पे माइनस लगाया तो यहाँ पे माइनस लगाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये फॉर्म हुआ करती थी। फिलहाल तो हमारा इससे काम नहीं पड़ने वाला, हमारा काम इससे ही चलेगा, ठीक है। मान लो एफ टी करंट है या वोल्टेज है, तब क्या करेंगे। तो मैंने मान लिया इसको, मैं देखो एफ टी को इसी टाइप से मैं मैंने मान लिया वोल्टेज है, ठीक है। वोल्टेज की फॉर्म में कैसे लिखेंगे, यहाँ पे ये क्या बताता है, डी सी वैल्यू, मैंने कह दी इसकी ये V D C value plus, ऐसे ही बिल्कुल सेम टू सेम इसमें रिप्लेस कर दो। यहाँ पर आ जाएगा कितना, V N cos n omega naught t minus theta n, ठीक है। ऐसे करंट के लिए कर दो, करंट के लिए क्या हो जाएगा, ये I D C D C current n equals to one to infinity, यहाँ पे कितना आ जाएगा I N कोस, यहाँ पे एन था, यहाँ पे क्या आना चाहिए एम, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कर देंगे, एक सेकेंड, यहाँ पे एम कर लेना, m omega naught t minus theta n. अगर ऐसा है, देखो हमें इस टाइप से वोल्टेज सोर्स दिए जाएंगे। अब वोल्टेज दिए आएंगे कैसे करेंगे, मान लो ये कोई लीनियर सर्किट है, इसके अक्रॉस वोल्टेज V T है और इससे जो करंट वो निकल रही है ये मैंने कह दिया I T है। यहाँ पे ये लीनियर सर्किट लगा हुआ है, तो Average power जो होगी पी एवरेज, अगर ऐसे Fourier series के टर्म में दे रखा है तो कैसे निकालते हैं, देखो इन दोनों की मल्टीप्लाई करनी है, V D C I D C plus one by two, यहाँ पे क्या लिखना है देखो वन बाई टू, ध्यान से यहाँ पे लिखेंगे क्या, ए एन का स्क्वायर, ठीक है। ए एन की वैल्यू पता है हमें कितनी होती है, ए ए एन की वैल्यू अंडर the root में, तो उसका स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा, पी एवरेज आ जाएगी हमारा V D C I D C plus half A N का स्क्वायर प्लस बी एन का स्क्वायर, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट फॉर्मूला आ चुका है हमारे पास। यहाँ पे ये कब लगाना, ये हाफ ए एन स्क्वायर तो हो गया, ठीक है। अब सा, सारी बात तो ये है कि उस इसको यूज़ कैसे करना, एक सेकेंड, यहाँ पे आएगा ये उस टाइम के लिए नहीं है, ए एन कोस, यहाँ पे ठीक कर लेना इसको, यहाँ पे आएंगे ये वोल्टेज उसका लिख रहे हैं ना हम, तो वोल्टेज उसके टर्म में लिखो, इसको काट दो, वोल्टेज उसके टर्म में लिखो, ठीक है। पी एवरेज जो होगा वो क्या होगा, V D C I D C plus half summation n equals to one to infinity, यहाँ पे क्या कोएफिशिएंट वी एन, यहाँ पे I N, ठीक है, यहाँ वैसे I am sorry, तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ इक्वल आएंगे, ठीक है, V N I N cos, यहाँ पे थीटा था, यहाँ पे कर लो फाई, कर, दोनों का फेज सेम अलग हो सकता है ना, तो यहाँ पे एंगल निकालेंगे हम, कैसे निकालेंगे, theta n minus phi n, यानी वोल्टेज का एंगल माइनस करंट का एंगल। एक बात ध्यान रखना, एंगल क्या होना चाहिए, माइनस में, जब माइनस में होगा तब प्लस में लेंगे यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे देखो इस टाइप की फॉर्म होनी चाहिए, यानी जैसे हो cos t minus forty five degree, cos three t minus twenty five degree, इस टाइप से, ठीक है। ये हो गई जब वोल्टेज और करंट की बात हो, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, जब वोल्टेज और रजिस्टर दे रखा हो तब कैसे निकालेंगे, एक फॉर्मूला ये हो गया जब रेजिस्टेंस की फॉर्म में दे रखा हो, ठीक है। जब हमें आ, ये तो यहाँ से हो गया सोर्स की तरफ से, जब हमें सर्किट के अंदर जो पावर जिसके लोड के अक्रॉस डिसिपेट हो रही है उसकी वैल्यू पता है और उसमें करंट की वैल्यू पता है या वोल्टेज की पता है, तब कैसे निकालेंगे, देखो कैसे निकालेंगे। अगर वोल्टेज की पता है तब कैसे निकालेंगे, तो उसमें हो जाता है केवल वन अपॉन are, अंदर आती है क्या सेम चीज़ आएगी यहाँ पे क्या उसकी आ, अगर वोल्टेज पता तो यहाँ पे वोल्टेज की डी सी वैल्यू, ठीक है, वोल्टेज की डीसी वैल्यू का स्क्वायर plus हाफ, यहाँ पर आएगा क्या, ए एन का स्क्वायर plus बी एन का स्क्वायर। जहाँ पे ए एन क्या बता रहा है मुझे, जो सोर्स है उसमें साइन और कोसाइन के टर्म, ठीक है, उनके कोफिशिएंट का स्क्वायर। केवल इसमें देखो फेज मैटर नहीं करता, जब केवल हमें रजिस्टर पता है और उसके अक्रॉस वोल्टेज पता है तब हमें उस फेज की चिंता करने की जरूरत नहीं है। अगर हमें करंट की फॉर्म में पता तब क्या हो जाएगा, यहाँ पे आर की मल्टीप्लाई हो जाएगी, यहाँ पे क्या आ जाएगा I D C का square one by two A N का स्क्वायर plus बी एन का स्क्वायर, ठीक है। ये तीन फॉर्मूले इन्हीं से हम सारा करने वाले हैं, ठीक है, एक ही है, एक ही है, एक ही है। आगे आती है आर एम एस वैल्यू की बात। आर एम एस वैल्यू जो होती है, आर एम एस जो वैल्यू होती है, किसी मान लो मैं एफ टी की निकाल रहा हूँ, एफ टी मेरा signal है और वो पीरियोडिक होना चाहिए, ठीक है। तो इसकी जो आर एम एस होगी, मैंने कह दिया एफ आर एम एस जो होगी, आर एम एस वैल्यू का कैसे निकालते हैं, रूट मीन स्क्वायर, ठीक है, इस रूट मीन स्क्वायर, ठीक है, ऐसे करके। तो स्क्वायर रूट में क्या करेंगे, सीधा जो पावर निकालते हैं वो वाले काम करना है पूरा। ये होती है आ, क्या इस, इसकी root R M S value, ठीक है। अब ये करंट भी हो सकता है, वोल्टेज भी हो सकता है। अगर ये करंट है तब भी ऐसे निकलेगा, वोल्टेज है तब भी ऐसे निकलेगा। इसका मतलब हमें आर एम एस वैल्यू पता है तो हम पावर तब भी निकाल सकते हैं। अगर पी एवरेज क्या हो जाएगी फिर, अगर आर एम ये करंट है तो क्या हो जाएगा करंट, अगर एफ आर एम एस हमारा करंट है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एफ आर एम एस हमारा क्या है यहाँ पे, अगर करंट है तो उसकी इसकी पावर कैसे निकाल सकते हैं हम, आर एम एस वैल्यू का स्क्वायर यानी करंट का स्क्वायर मल्टीप्लाई बाय रजिस्टर, ठीक है। ऐसे अगर एफ आर एम एस हमारा वोल्टेज है तो हमारा पी एवरेज क्या हो जाएगा, एफ आर एम एस का स्क्वायर अपॉन are, ठीक है। इस तरह से हम पावर निकाल सकते हैं। इस वीडियो में हम केवल फॉर्मूला कवर किए, ठीक है। इससे नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन करेंगे ज़बरदस्त वाला तीनों मेथड से, ठीक है। इन तीनों मेथड से मैं क्वेश्चन करके दिखाऊंगा वहाँ पे, ठीक है। तो I hope ये फॉर्मूले आप एक बार ज़रूर रिवाइज कर लेना, वहाँ पे मैं यूज़ करूँगा इनको, ठीक है। एंगल जो होना चाहिए क्या माइनस की फॉर्म में लिखने चाहिए, जब माइनस की फॉर्म में लिखे होंगे तब हम एंगलों को पॉजिटिव मानेंगे, ठीक है। तो इस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। ओके, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ।